हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shikha और welcome है आपका मेरे चैनल Damndelicious में। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ भुनी हुई सेवई की खीर की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आप इस ट्रिक के साथ एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सेवई की खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम सेवई को भूनेंगे, यही है हमारा ट्रिक। तो इसे कैसे भूनना है वो मैं आपको बताती हूँ। मैं कढ़ाई में एक चम्मच घी डाली हूँ और कढ़ाई को इस तरीके से घुमा लेंगे ताकि घी जो है हर तरफ लग जाए। एक चम्मच से ज़्यादा घी डालने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैं पतली वाली सेवई ले ली हूँ और इसे मैं इस तरीके से तोड़ दी हूँ। आपके पास जो भी सेवई है आप ले सकते हो। और फिर हम इसे हल्का सा घी जब गर्म हो गया तो मैं इसमें सेवई डाल दी और इसे हमें छः से सात मिनट तक लो फ्लेम पे भूनना है। ये आप लोगों के लिए ट्रिक है, बहुत ही टेस्टी सेवई की खीर बनेगी आपकी। इस तरीके से आप लो फ्लेम पे छः से सात मिनट तक इसे भूनिए और जब तक ये हल्का लाइट ब्राउन ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए अभी पाँच मिनट हो चुके हैं और ये अभी हल्का हल्का लाइट रेड में दिख रहा है, ये आप लोगों को हल्का रेड ब्राउन में दिख रहा होगा। तो अभी हम इसे थोड़े टाइम के लिए और भूनेंगे। तो अब आप देख सकते हो छः से सात मिनट हो चुका है और बहुत ही अच्छे से मैं इसे भून ली हूँ। लो फ्लेम पे ही हमें भूनना है, तभी ही इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा खीर में आता है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे अच्छे से भून ली हूँ। तो अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। आप इसे लगातार मिलाते हुए भूनिएगा ताकि बीच में ये कहीं जले ना। तो अब देखिए ये परफेक्ट सेवई भुना चुका है। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल ली और इसी कढ़ाई में मैं दूध डाल रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए दूध गर्म है, मैं एक साइड पे दूध को गर्म कर ली थी तो इसकी वजह से ये अभी से ही उबाल आने लगा इसमें। तो इस दूध को हमें थोड़े टाइम के लिए अच्छे से खौला लेना है, क्योंकि सेवई डालते ही सेवई अच्छे से तुरंत पक जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और अगर पतली वाली सेवई है तो तो बहुत ही कम टाइम में पक जाएगा, लगभग आपको पाँच से छः मिनट तक लगेंगे। भूनने के बाद मैं बता रही हूँ आपको, दूध में आप पाँच से छः मिनट तक खौलाइए इसे। तो यहाँ पे देखिए दूध जब अच्छे से खौल गया ना तो मैं इसमें सेवई डाल दी, भुना हुआ सेवई, और इसे हम इस तरीके से मिला लेंगे। इसे भी हमें लो फ्लेम पे, मीडियम लो फ्लेम पे पकाना है और इस तरीके से बीच-बीच में बस हमें इसे मिलाते रहना है। ज़्यादा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें बीच-बीच में इस तरीके से मिलाते रहना है। तो अभी हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। तो अब मैं लो फ्लेम कर देती हूँ और दो मिनट के बाद इसे देखती हूँ।
तो अभी आप देख सकते हो दो मिनट हो चुके हैं और दूध का जो क्वांटिटी है वो भी पहले से कम हो गया है। तो इसे अच्छे से एक बार मिला लेते हैं और अब मैं इसमें डालूँगी चीनी। तो चीनी मैं यहाँ पे मीडियम वाले कप से एक कप ली हूँ। आप अपने टेस्ट के अनुसार चीनी डालिए, आपको मीठा मतलब ज़्यादा पसंद है या फिर कम, आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें डालिए। फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर हम इसे लो फ्लेम करके चीनी घुलने तक अच्छे से पकाएंगे। तो अभी आप देख सकते हो दो मिनट के बाद मैं इसे देख रही हूँ तो इसका चीनी जो है बहुत ही अच्छे से घुल चुका है, ये देखिए। और इसे अच्छे से मिला लीजिए। तो इस तरीके से इसे मिला लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं क्या-क्या डाल रही हूँ वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, किशमिश, काजू, आलमंड बादाम, छुहारा और दो इलायची। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हो। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद इसे वापस से अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम दो मिनट तक और पकाएंगे। तो अभी आप देख सकते हो दो मिनट के बाद मैं इसे देख रही हूँ तो ये देखिए परफेक्ट सेवई की खीर बनकर रेडी है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। तो अभी मैं गैस को कर देती हूँ ऑफ, क्योंकि सेवई की खीर बहुत ही अच्छे से बन चुका है। ये देखिए, तो इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम थोड़े टाइम के लिए ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए परफेक्ट सेवई की खीर बन चुकी है। तो अब ये ठंडा हो चुका है। तो अब मैं इसे एक बर्तन में सर्व कर लेती हूँ। तो देखा आप सबने कितना आसान सा रेसिपी है सेवई की खीर की। बहुत ही आसान सा रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी खाने में लगता है। तो इसे मैं एक बाउल में सर्व कर रही हूँ। ये देखिए, ये दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है ना। ये जितना दिखने में टेस्टी लग रहा है ना, उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगता है। तो आप लोग भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को भुनी हुई सेवई की रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए, इसे सर्व करने के बाद मैं इसके ऊपर से थोड़ा सा गार्निश करने के लिए आलमंड बादाम को कट करके डाली हूँ और थोड़ा सा पिस्ता और दो तीन काजू इस तरीके से कट करके डाली हूँ मैं। तो ये लीजिए, भुनी हुई सेवई की खीर की रेसिपी बनकर रेडी है। सो आई होप कि आप लोगों को भुनी हुई सेवई की खीर की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको सेवई की खीर की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.